नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। मैं आपके लिए लेकर आई हूँ आज एक नए तरीके की रेसिपी, जो मेरी वीडियो को पूरा देखिएगा। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस करिएगा ताकि मेरी नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो मैं आज एक अलग तरीके की रेसिपी लेकर आई हूँ जो बेसन से बनने वाली है और एक कटोरी बेसन से आप पूरे परिवार के लिए नाश्ता बना सकती हैं। तो बहुत ही टेस्टी और बहुत ही झटपट बनने वाली ये रेसिपी है फ्रेंड्स, तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। तो मैंने इसे बनाने के लिए एक कटोरी बेसन लिया है और उसको एक बाउल में डाल लिया है। अब मैं उसमें टेस्ट के अनुसार नमक डालूँगी। नमक आप अपने हिसाब से डालिए, मैं यहाँ पे आधा चम्मच नमक डाल रही हूँ। यहाँ पे मैं एक छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डालूँगी कूटा हुआ। तीखा आप अपने हिसाब से डालिए। मैं यहाँ पे एक छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डाली हूँ और एक छोटा चम्मच भुना जीरा पाउडर डालूँगी, एक छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर डालूँगी। अगर आपको ज़्यादा स्पाइसी पसंद है तो आप हरी मिर्च का पेस्ट बना करके भी डाल सकती हैं। और अब हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए मिक्स करेंगे। अगर आप इसमें हल्दी डालना चाहें तो हल्दी डालिए। मैं यहाँ पे थोड़ा सा येलो फूड कलर डाल रही हूँ और थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसको मिक्स कर लेंगे। कभी-कभी हम हल्दी पाउडर डालते हैं और बेकिंग सोडा डालते हैं तो हमारा बेटर लाल हो जाता है, इसलिए मैं यहाँ पे हल्दी न डाल करके यहाँ पे येलो फूड कलर डाला है, जिससे इसका कलर अच्छा आएगा। और इसको अच्छी तरह से हम घोल तैयार कर लेंगे। इसी तरह हमें फेंटते हुए इसका घोल तैयार कर लेना है। यहाँ पे मैं आधा चम्मच बेकिंग सोडा ली हूँ, उसमें थोड़ा सा पानी डाल करके और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। और ज़्यादा पतला घोल नहीं रखना है इसका, हमें ये थोड़ा गाढ़ा ही घोल इसे रखना है, नहीं तो ये सही से नहीं बन पाएगा। इसका आप ध्यान रखिए। तो इस तरह का बेटर हमें तैयार कर लेना है। अब कोई इस तरह का खुला बर्तन लेना है, गमला, आप इससे बड़े साइज़ का भी गमला ले सकती हैं। मैंने यहाँ पे एक गमला लिया है और कोई आप कॉटन का कपड़ा ले लीजिए, मैंने रुमाल लिया है यहाँ पे। और गमले पे इस तरह से लगा करके हम इसको रस्सी से बांध देंगे। किसी भी रस्सी से आप बांध दीजिए या कोई रबड़ बैंड हो उसे आप भी लगा सकती हैं इसमें। तो मैं यहाँ पे बांध रही हूँ। अगर बांधने में आपको असुविधा लगे तो आप जो बाल में लगाने वाला रबड़ बैंड होता है उसे भी आप लगा सकती हैं। तो इस तरह से हम उसको अच्छी तरह से सेट कर लेंगे, लेकिन अच्छा रहता है इस तरह से बांध ले। तो देखिए मैंने अच्छी तरह से एकदम टाइट इसको बांध लिया है। अब जो एक्स्ट्रा कपड़ा इस पे बच रहा है उसको भी हम फोल्ड करके इस पे लपेट करके और एक रबड़ बैंड लगा देंगे या फिर इसको हम बांध देंगे इस तरह से फोल्ड करते हुए।
ये एक्स्ट्रा कपड़ा है, अगर आप छोटा कपड़ा आपके पास हो तो परफेक्ट आए तो आप इसे लगा दीजिए। तो देखिए अच्छी तरह से मैंने कपड़ा बांध करके सेट कर लिया है। अब मैं इस पे पानी डालूँगी। पानी पहले से नहीं डालना है, पानी हम ऊपर से डालेंगे। इस तरह से पानी ये टाइट होने की वजह से पानी ऊपर गिर जा रहा है तो कोई बात नहीं। अब इसमें हम पानी डाल देंगे एक गिलास और ऊपर से डालेंगे ताकि कपड़ा गीला हो जाएगा अच्छी तरह से और इसमें नमी बनी रहेगी। अब हम इस पे बेटर को फैला देंगे। बिना तेल, इसमें तेल का भी प्रयोग नहीं करना है। बहुत ही healthy नाश्ता है और बहुत ही झटपट बनने वाला है। आप कभी भी इसे बना सकती हैं। तो इसी तरह से हम इस पे बेटर को फैला देंगे। तो देखिए इस तरह का बेटर आप तैयार करेंगे तो एकदम आसानी से इस पे फैल जाएगा और बाहर निकलने का डर नहीं रहेगा। तो हमें मोटे लेयर में ही फैलाना है इसको। तो इसी तरह से हम चारों तरफ फैला लेंगे। आप हर तरह के नाश्ते बनाए होंगे फ्रेंड्स, कभी इस तरीके का नाश्ता भी बना करके ट्राई करिए। बहुत ही अलग तरीके का है और बहुत ही अच्छी तरह से बन जाएगा। तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करिए और हमें कमेंट करके बताइए कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लगती है। और मेरे चैनल पे नए आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा फ्रेंड्स। तो इसी तरह से हमें फैला लेना है। अब हम इसे गैस पे रख देंगे। गैस का फ्लेम एकदम स्लो रखेंगे और धीमी आंच पर इसे 15 से 20 मिनट तक हम पकने देंगे। इसको हम ढक लेंगे। तो ये देखिए ये प्लेट सही नहीं आ रहा है, तो इस तरह का कोई खुला बर्तन मैंने लिया है टिफिन और उसको इस पर लगा देंगे। ये अच्छी तरह से सेट हो जा रहा है। अब इसको 20 मिनट तक हम स्लो गैस पे धीरे-धीरे पकने देंगे। अब हम इसे खोल करके देख लेंगे। तो देखिए कितना फ्लफी और स्पंजी बना है, एकदम ऊपर तक फूल कर आया हुआ है। तो कोई आप टूथपिक ले लीजिए और उसमें डाल करके इसको देखिए। अगर हमारा टूथपिक एकदम क्लियर आए तो समझिए कि ये अच्छी तरह से पक गया है। अब हम इसको गैस से निकाल लेंगे और ठंडा होने देंगे और इस तरह से हम इसका कपड़ा निकाल लेंगे। अब हम इसे एक प्लेट पे निकाल लेंगे। बहुत आसानी से ये छोड़ देता है कपड़े को, क्योंकि मैंने पानी डाल करके और उसके बाद बेटर को डाला था तो इसमें नमी था और बहुत आसानी से देखिए ये कपड़े को छोड़ दिया है। और देखिए कितना सुंदर और स्पंजी बन करके तैयार हो गया है हमारा ये नाश्ता। अब हम इसके जैसे पीसेस कर लेंगे, काट लेंगे इसको। आप इस नाश्ते को कई तरह से बना सकते हैं। अगर आप मसाले वाला बनाना चाहते हैं तो आप इसको कट करके थोड़ा सा लहसुन, प्याज, टमाटर की ग्रेवी बना करके उसमें भी आप इसे डाल सकते हैं। या अगर आप इसे सूखा खाना पसंद करते हैं तो सूखा तड़का लगा करके बना लीजिए। आप बच्चों को टिफ़िन में देना चाहती हैं तो सूखा ही देना अच्छा रहता है, तो आप इस तरह से बच्चों के लिए बना सकती हैं। ग्रेवी वाला बनाना पसंद करती हैं तो ग्रेवी वाला भी बना सकती हैं।
इसे आप कई तरीके से बना सकती हैं। तो मैंने गैस पे पैन रख दिया है, उसमें दो चम्मच के करीब रिफाइंड ऑयल डालूँगी। अब हम इसका तड़का तैयार कर लेंगे। तो इसमें एक चम्मच राई डालेंगे और जब हमारी राई तड़कने लगे तो इसमें हम कुछ कटी हरी मिर्च डालेंगे। राई ऊपर छटकने लगती है तो इसको एक प्लेट से आप ढक सकती हैं, तो राई ज़्यादा छटकेगी नहीं। और इस तरीके से हम फ्राई कर लेंगे और इसमें डालेंगे लंबे स्लाइस में कटी हुई हरी मिर्च और थोड़ा सा इसमें हम पानी डालेंगे एक कप के करीब और एक चम्मच चीनी डालेंगे और इसमें हम एक नींबू का रस डालेंगे जिससे कि इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। तो मैंने नींबू का रस डाला है एक चम्मच। अब हम इस तड़के को उस नाश्ते पे डाल देंगे। तो देखिए ये ज़्यादा तीखा भी नहीं है, अगर मिर्च खाना बच्चे पसंद नहीं करते तो आप इसे साइड कर दीजिए और ऊपर से प्याज को इस तरह स्लाइस में काट करके डाल दीजिए। तो है ना मज़ेदार रेसिपी।